मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार फिर से खडा करना चाहता हूँ उषकाम में लगाओ घंदा पानी कभी नहीं पीना कभी नहीं पीना कितनी ही गरमी पड़े ठंडा पानी कभी नहीं पीना क्यों नहीं पीना जी? ठंडा पानी होता क्या है? पहले तो ठंडा पानी समझो आयरवेद में यह कहा लिया कि जिस पानी का ताप्मान 27 degree centigrade से कम हो वो पानी ठंडा है अब 27 degree से कम पानी कौम सा होता है? यह जो रेफ्रिजरेटर में पानी रखा होता है ना यह 4-5 डिग्री सेंटिग्रेट का है अब बरफ मिलाया हुआ पानी है वो करीब करीब 2,5-3 डिग्री सेंटिग्रेट का है तो यह ठंडा पानी है बरफ में मिलाके या रेफ्रिजरेटर में रखे तो freeze का पानी नहीं पीना, बरफ का नहीं पीना, क्यों नहीं पीना, ठंदा पानी पियो तो तकलीफ क्या होगी, आपका पेट गरम है कि ठंदा, गरम, ठंदा किसका है, सबका पेट गरम है, ठंदा नहीं है, तो सबका पेट है गरम, अब गरम पेट में हम ठंदा पानी डालें तो जगड़ा होगा क्या जगड़ा होगा या तो पेट पानी को गरम करेगा नहीं तो पानी पेट को ठेंडा करेगा यही तो होगा गरम पेट में ठेंडा पानी डाला या तो पेट पानी को गरम करे या पानी पेट को ठेंडा करे मान लो पानी ने पेट को ठंडा कर दिया थोड़ी देर के लिए सोचो पानी ने पेट को ठंडा कर दिया पेट के ठंडा होते ही हिर्दय ठंडा होता है क्योंकि हिर्दय और पेट जुले हो हिर्दय के ठंडा होते ही मस्दिश ठंडा होता है मस्दिश के ठंडा होता है या आदमी का ठंडा पनाता है फिर राम नाम सब चे हो जाती है और आप सब माताइं बहने जानती है ना आदमी जब ठंडा होता है तो घर के बाहर ठेख देते हैं निकाली के घर में भी लखते हैं जब तक आदमी का शरीर गरम है तब तक उससे लिपट लिपट के रोते हैं ठंडा होते ही दूर से प्रणाम करना शुरू करते हैं और इतना दूर से प्रणाम करते हैं कि फिर हैरानी होने लगती है भी यह सगे लोग है समझ लो ठंडे शरीप की इसप नहीं है और जैसे घर के बाहर आया शरी ठंडा तो मुहले परोस वाले एक ही बात बोते हैं जल्दी लेके जाओ जल्दी करो जल्दी करो अरे भले आदमी 40 साल जिसमें इतना बढ़िया मकान बनाने में लगा दिया ठंडा होती ही कहने लगे जल्दी करो जल्दी करो भगाओ निकालो इस मकान से यहां जेगे नहीं इसकी समझ लो ठंडे शरीर की इजट नहीं है तो ठंडा पानी पी के क्यों ठंडा करना शरीर को तो इसलिए ठंडा पानी नहीं पीना अब गंबीर बात जो मैं कहना चाहता हूं वो ये कि जैसे ही हम ठंडा पानी पीते हैं पेट पानी को गर करता है और जब पेट पानी को गरम करेगा तो पेट में पानी गरम करने के लिए उर्जा की ज़रुरत पड़ती है वो उर्जा रक्त में से आती है तो सारे शरीक का रक्त पानी को गरम करने के लिए पेट में उतराता है अब शरीक के हर अंग में रक्त की कमी आ जाती है और व जब मई जून की गर्मी आएगी तब मिट्टी के घड़े का पानी पी सकते हैं लेकिन फ्रिज का पानी तब भी नहीं पीना बरफ का पानी कभी नहीं पीना अब मैं एक मजे की बात बताता हूँ जब मैं पहली बार विदेश प्रवास में गया तो मैंने देखा वहां के लोग बहुत थंडा पानी पीते हैं इतना थंडा पानी पीते हैं कि पानी को फ्रिज में रखते हैं छे-सात दिन थंडा होता है फिर पानी को निकालते हैं फिर उपर से बरफ दालते पिर पीते इतना ठंडा पानी परिणाम जानते ही क्या है जब भूट ठंडा पानी पीते तो मैंने कहा ना शरीर का सारा जर्त पानी को गरम करने के लिए पेट में आता है तो शरीर में एक हमग होता है जिसको हम बड़ी आद कहते हैं लार्ज पानी पिलेते हैं तो इसका जो खून है लार्ज इंस्टेर्ड पेट में चला जाता है तो यह भूट जाती है फंड़ो जमिंदोंकी अन्दर नहीं निकले गा तो घंटों घंटों उनको बैठना पड़ेगा संडासकर तो मैंने देखा व्यूरोप और अमेरिका के लोग जब जाते हैं न टाइलट में तो 2-2 घंटे बाहर नहीं आते हैं रहीं करते हैं तो करते हैं कित उत्त था करते हैं अंदर किससों यो किते हैं कि इसकी फूराव। आइन में पूच्छा आप लागे हैं फिर भी पैट साफी हो अगार भी टर फूर में पूछता हूं और च सकते का ते गाना गात Turkish का बैhos प्र जब जाना तकलिफ होती है तो तो दूसरा गाना गाते एक पार आजा आजा समस्या पता है क्या है उनको कबजियत हो जाती है और कबजियत का कारण क्या बड़ी आजसी कुड़ का इबंद हो गई अम्मल निकलेगा नहीं इसमें से यह समस्या कहां से शुरू हो यह ठंडा पामी पीने तो आप लोग पी ओवे फिलना पामी आप गाने गाना पुरेगा फिलना